हेलो दोस्तो मेरा नाम है फंकर सिंग स्वागत आपका मेरी यूट्यूब चैनल दा यंगर्स अप्टोमेटिस्ट फर दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा जो न्यू यूवी टेस्टर जो आया है मार्केट में उसका कैसे यूज करते हैं उसका क्या फंक्शन होता है तो चलो हैं यह अभी नई मार्केट में है तो इसका रिव्यू क्या है कैसे है कैसे वर्क करता है मैं इसका प्रपर आपको इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं तो द्यान से देखेगा यह वीडियो आपको पूरी यह वीडियो देखनी है तब ही आप यह वीडियो समझ पा यह है और यह किस लिए मतलब इसका यूज क्या होता है यह क्यों यूज करते हैं तो ज्यादा तर लोगों को यह पता होगा लेकिन मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूं इस डिवाइस का यूज बेसिकली हम करते हैं यूवी की रिडिशन जो हमारे लेंस के थूरू पास इसमें मैं आपको functions बता जिता हूँ, यह जो बटन आप देख रहे हैं, यह पावर की है, इससे आप on off, इससे आप easily कर सकते हैं, ठीक है, तो इसका basically function यही रहता है, आप इसका use on off के लिए करते हैं, ठीक है, मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, तो से आप अपने इस device को charge भी कर सकते हैं, और इसका charger जो है, यह company देती है, ठीक है, तो यह charger इसका रहता है, basically इस type का charger है, जो आप देख रहे हैं, ठीक है, और यह इसका charging point है, जो आप इसको normally इसमें, यहाँ पर इसको pin कर सकते हैं, ठीक है, तो यह basically charging pin इसका यहाँ पर use करते ह है और यह आपका चार्जर हो गया उसके बाद अभी जैसे इसको हमें यूज़ करना रहता है तो इसके लिए टू पॉइंट्स हमें यहाप मशीन में देख रहे हैं ठीक है तो यह जो पॉइंट है आप यह बाले जो फर्स्ट देख रहे हैं यह 30S लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है 30 seconds और इसका मतलब होता है 60 second ठीक है तो अभी किसी को जब आप डेमो देंगे तो अगर आपको थोड़ा कम टाइम रखना जैसे 30 seconds का रखना तो आप इसको क्लिक करना रहता है तो यहापर light जलेगी तो यह 30 seconds के लिए light यहाँ से जो इसकी नीचे आप द डेमो करके भी दिखाएंगे ठीक है और यह वाला जो आप देख रहे हैं यह 60 सेकंड के लिए रहेगा ठीक है आपको थोड़ा ज्यादा डार्क करना है थोड़ा मतलब आपको ज्यादा डार्क करके दिखाना है कि यह कितना मैक्सिमुम डार्क कर सकता है तो आप यह 60 सेकंड क के लिए इसको set कर सकते हैं तो अभी मैं इसका यूज करके आपको दिखाऊंगा तो इसका जो charger है मैं इसको इसके pin point में लगा देता हूं तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इसको इसमें लगा दिया है और यहां पर blue color की light आप देख पा रहे हैं और यह मैंने switch on कर दिया है और मैंने इसका charge का जो pin है मैंने इससे connect कर दिया है device से तो अभी हम क्या करते हैं इसको start करेंगे तो इस button को हम जो power की है इसको हम press करेंगे तो अभी आप देख रहे हैं यहां पर यह जो light जल लिए 30 second के तो यह on हो गया है 30 second के लिए और इसके नीचे से जो आप light देख पा रहे हैं ठीक है friends तो यह जो light है यह UV light है ठीक है तो इस light को हम UV light बोलते हैं और इसी के तुरू हम आपको भी demonstration करके दिखाएंगे ठीक है तो अभी जैसे कि मैंने बटन दबाया तो आपको यह देख पा रहे है 30 second के लिए on हो गया है अभी हम क्या करेंगे इसको एक बार और यह अपग्रेड हो गया यानिकि यह 60 second तक अब यह जो नीचे से जो light आप देख रहे हैं UV light यह 60 second तक वर्क करेंगी ठीक है friends तो अभी हम क्या करेंगे इसका demo में आपको करके दिखाता हूं ठीक है यह भी मैंने बंद कर दिया है तो friends आप यह मेरे हाथ में देख रहे हैं य यहां पर ठीक है तो इसको मैंने इसके नीचे रख दिया है यहां पर अभी हम क्या करते हैं इसको on कर देते हैं यहां पर आप देख पा रहे हैं 30 second के लिए ठीक है तो जैसी 30 second complete होंगे हमारा जो lens होगा वो dark होता जाएगा ठीक है अभी मैं इसको 60 second के लिए करूँगा तो यह और dark हो जाएगा ठीक है तो अभी मैं इसको बन कर देता हूँ और यह हमारा lens proper dark हो गया है आप देख पा रहे हैं जैसे कि ठीक है तो यह है फ्रेंड्स फोटो क्रोमेटिक लेंस जो proper dark हो गया है ठीक है जो हमारा UV light होती है संसे जो protection मिलता है इसके तुरू तो यह उसके लिए work करेगा ठीक है बकी इसकी एक detail वीडियो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है उसमें point wise मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे use करते ह है क्या function होता है UV light का किस तरीके की UV हमारी संसे आती है और इस device का जो proper tutorial है मैं वह आपको next video में समझाओंगा तो अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो like कीजिए share कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए जैसे कि मेरी जो latest video जो आएंगी next coming वह आप तक पहुंच ठीक है और अगर आपको इस में कुछ समझ में नहीं आये तो मुझे comment कीजिए तो आज के लिए बस इतना ही friends thank you so much